हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भोजपुरी इंडस्ट्री की बहुत ही मशहूर और खूबसूरत एक्ट्रेस Richa dixit के फुल लाइफ स्टाइल और biography के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को Richa dixit के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं। सो अगर आप Richa dixit को पसंद करते हैं और आप इनके फैंस हैं और आप जानना चाहते हैं इनके बारे में सब कुछ, तो आप हमारे वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। दोस्तों, Richa dixit के निक नेम रिचा है और ये प्रोफेशन से मॉडल और एक्ट्रेस है। इनका जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को कानपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो अभी 2022 के अनुसार इनकी एज अभी 27 साल है। दोस्तों, अगर बात करें इनके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो इन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई कानपुर से ही पूरी की है और अपनी कॉलेज की पढ़ाई मुंबई से ग्रेजुएशन कंप्लीट की है। दोस्तों, आइए अब आपको मिलवाते हैं इनके फैमिली से। तो दोस्तों, इनके माता पिता के नाम जानने का तो मैं बहुत प्रयास किया, लेकिन इनके माता पिता के नाम मुझे पता नहीं चला, लेकिन ये रहे इनके फैमिली के कुछ तस्वीरें। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि Richa dixit ने भोजपुरी इंडस्ट्री में अपने करियर की शुरुआत कैसे की। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि Richa dixit ने भोजपुरी इंडस्ट्री में अपने करियर की शुरुआत भोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार यश कुमार के साथ साल 2017 में रुद्रा फिल्म से अपने करियर की शुरुआत की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी ज्यादा धूम मचाया और Richa dixit इसी फिल्म से दर्शकों के बीच अपनी एक अलग ही पहचान बना ली। फिर उसके बाद Richa dixit ने कई सारे भोजपुरी फिल्मों में काम किया और इनका हर फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी ज्यादा सुपरहिट साबित हुआ और आज यही वजह है कि Richa dixit के चाहने वालों फैंस की संख्या करोड़ों में है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इनके फिजिकल स्टेटस के बारे में। तो इनका हाइट पाँच फीट पाँच इंच है और वजन लगभग पचपन के जी है और इनका आई कलर ब्लैक है और हेयर कलर भी ब्लैक है और रिलीजन से ये हिंदू है और नेशनैलिटी से इंडियन। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं Richa dixit के रिलेशनशिप के बारे में। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि Richa dixit अभी सिंगल है और इनका कोई बॉयफ्रेंड नहीं है और ये अपनी पूरी फोकस अपनी कैरियर के ऊपर दे रही है। वही अगर बात करें इनके हॉबीज के बारे में, तो इन्हें रील्स बनाना काफी ज्यादा पसंद है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि Richa dixit एक फिल्मों में काम करने के लिए कितने रुपए चार्ज करती है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि Richa dixit एक फिल्मों में काम करने के लिए लगभग 6 से 8 लाख रुपए चार्ज करती है। वही अगर बात करें कि ये अभी कहाँ रहती है, तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि Richa dixit अपने पूरे परिवार के साथ फिलहाल मुंबई में एक बहुत ही आलीशान महल में रहती है। तो दोस्तों, अब आप सभी को क्या कहना है और आप सबको Richa dixit के बारे में जानकर कैसा लगा और आप सबको Richa dixit और इनकी एक्टिंग आप सबको कैसा लगता है, आप सब अपना राय हमें comment बॉक्स में comment करके जरूर दीजिएगा।
और दोस्तों, अगर आप Richa dixit के फैंस हैं तो वीडियो को भी एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे YouTube channel official Ramesh को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.